आजकल के इस मॉडर्न ज़माने के अंदर कौन नहीं चाहता कि उसकी कार के अंदर लोडेड टेक फीचर्स हो। सो, अभी हाल फिलहाल के अंदर Tata Nexon facelift लॉन्च हुई है। सो, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे दो ऐसे वेरिएंट्स की जो कि अच्छे खासे फीचर्स ऑफर कर रहे हैं और आप ट्रस्ट कीजिएगा जब ये लॉन्च हो जाएगी, यानी कि जब इसकी प्राइसिंग आ जाएगी ना, तो सबसे ज़्यादा लोग ना इसी को प्रेफर करने वाले हैं इन दोनों ही वेरिएंट्स को, क्योंकि ये मिड वेरिएंट्स हैं। ज़्यादातर लोग ना मिड वेरिएंट्स प्रेफर करते हैं क्योंकि वो ज़्यादा महंगे भी नहीं होते और जो नीडेड फीचर्स होते हैं ना उससे कुछ ज़्यादा ऑफर कर रहे होते हैं वेरिएंट्स। सो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर इन डिटेल बात करेंगे pure variant versus creative variant की कि Tata Nexon facelift के अंदर ये दोनों वेरिएंट्स ऐसा क्या कुछ ऑफर कर रहे हैं। सो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे जो कंटेंट है वो हम आप लोग से डेली शेयर करते रहते हैं। साथ ही दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डिटेल ये वीडियो होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे इनके कलर ऑप्शंस, इनके engine and transmission option, exterior, interior, comfort and convenience feature, infotainment, safety and security, यानी कि इन डिटेल बताऊंगा कि क्या कुछ आप लोगों को दोनों ही ट्रिम्स के अंदर अवेलेबल मिल जाता है और कौन से फीचर्स कॉमन है और कौन से एक्सक्लूसिव है। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले बात करते हैं इनके इंजन एंड ट्रांसमिशन ऑप्शन की। तो अगर हम सबसे पहले बात करते हैं PURE ट्रिम की, तो PURE ट्रिम के अंदर आपको यहाँ पर जो इंजन अवेलेबल चॉइसेस मिल जाती हैं वो है इसके 1.2 लीटर के रेवेट्रॉन यानी कि पेट्रोल इंजन के साथ 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको मिलेगा। साथ ही आपको जो डीजल ऑप्शन है रेवेट्रॉक इंजन, जिसके अंदर आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है, वो यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा। ऑटोमेटिक की जो ऑप्शन की चॉइसेस है ना ही वो आपको पेट्रोल और डीजल के साथ में मिलती है, बट PURE ट्रिम के अंदर आपको जो डीजल इंजन की चॉइसेस है वो यहाँ से स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि इससे नीचे वाले ट्रिम से आपको कोई भी डीजल इंजन अवेलेबल नहीं मिलता। वहीं अगर बात करें CREATIVE ट्रिम की, तो यहाँ पर आपके पास अच्छी खासी चॉइसेस अवेलेबल हैं और CREATIVE ट्रिम ही एक ऐसी लौती ट्रिम है जिसके अंदर आपको ज़्यादा इंजन ऑप्शन और ज़्यादा ट्रांसमिशन ऑप्शन ऑफर किए जा रहे हैं Tata Nexon facelift के लाइनअप के अंदर। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो 1.2 लीटर का रेवेट्रॉन इंजन मिलेगा पेट्रोल 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में। उसके बाद में आपको इसी के अंदर 6 स्पीड AMT मिल जाएगा और 7 स्पीड जो DCA है, जो कि अभी हाल फिलहाल में लॉन्च किया गया है, वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जिसके अंदर पैडल शिफ्टर्स आते हैं और आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है पैडल शिफ्टर्स के साथ Tata Nexon facelift को चलाने में। उसके बाद में आपको जो डीजल इंजन है वो आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड AMT के साथ में अवेलेबल मिल जाएगा। यानी कि इन टोटल अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपके पास 5 जो चॉइसेस हैं वो अवेलेबल मिल जाती हैं।
कलर ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो PURE ट्रिम के अंदर आपको जो कलर ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाते हैं वो है इसका pristine white, Daytona grey, flame red and pure grey. ये चार कलर ऑप्शंस की चॉइसेस यहाँ पर मिल जाती है। किसी भी टाइप का आपको यहाँ पर dual tone colour options available नहीं मिलता। वहीं अगर हम बात करें CREATIVE ट्रिम की तो यहाँ पर आपको मोनोटोन और डुअल टोन दोनों ही कलर ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके सिंगल टोन कलर ऑप्शंस की, तो यहाँ पर आपको प्रिस्टिन वाइट, साथ ही डेटोना ग्रे, फ्लेम रेड और एक क्रिएटिव ओशन जो कलर है जो कि एक्सक्लूसिव है फॉर CREATIVE ट्रिम, वो यहाँ पर अवेलेबल है। ये हो गए आपके चार कलर ऑप्शंस। उसके बाद में अगर हम बात करें डुअल टोन की तो यहाँ पर आपको डेटोना ग्रे के साथ वाइट रूफ मिलेगी, फ्लेम रेड के साथ वाइट रूफ मिलेगी और क्रिएटिव ओशन कलर के साथ वाइट रूफ मिल जाएगी। सो, यहाँ पर ना CREATIVE ट्रिम के अंदर अगर आप CREATIVE लेते हैं, डुअल टोन चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको सिर्फ वाइट ही रूफ का जो ऑप्शन है वो अवेलेबल अवेलेबल है डुअल टोन ऑप्शंस के साथ में। अब बात करते हैं एक्सटीरियर के कॉमन फीचर्स की, जो कि आपको दोनों ही ट्रिम के अंदर कॉमन फीचर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको जो कॉमन फीचर्स अवेलेबल मिल रहे हैं वो है high gloss black front grille, shark fin antenna, body coloured bumpers, black tape on A B C pillar and sash area, conventional front wiper blade, bifunctional full LED headlamps, high mount stop LED lamp, integrated roof rails, integrated rear spoiler. तो ये सारे फीचर्स आपको यहाँ पर कॉमन मिलते हैं जो कि दोनों ट्रिम के साथ में अवेलेबल दिए जा रहे हैं। अब बात आती है इनके एक्सक्लूसिव फीचर की कि दोनों ही जो ट्रिम है उसके अंदर PURE वेरिएंट के अंदर जो फीचर नहीं मिलते बट एक्सक्लूसिवली CREATIVE ट्रिम के अंदर कौन कौन से फीचर्स मिल जाते हैं, आइए जानते हैं कौन से वो exclusive features. So creative trim के अंदर सबसे पहली चीज आपको कॉन्ट्रास्ट रूफ मिल जाती है, यानी कि जो डुअल टोन ऑप्शंस है वो यहाँ पर अवेलेबल हैं। उसके बाद में बॉडी कलर डोर हैंडल्स यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं। एलईडी डीआरएल्स जो है वो आपको सिक्वेंशियल मिलेंगे। साथ ही यहाँ पर आपको जो इसके टेल लैम्प्स है वो भी सिक्वेंशियल ऑफर किए जा रहे हैं। साथ ही यहाँ पर आपको जो अलॉय व्हील्स हैं आर सिक्सटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स ऑफर किए जा रहे हैं जिसके ऊपर डेकोरेटिव इंसर्ट्स हैं। तो ये जो फीचर्स हैं वो आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल जाते हैं एक्सटीरियर के अंदर विद दी CREATIVE ट्रिम। अब बात आती है इंटीरियर के कॉमन फीचर्स की जो कि दोनों ही ट्रिम्स के अंदर अवेलेबल मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको two spoke steering wheel with Persona finish, dual tone cockpit finish, front and rear collapsible grab handles, Persona based mid insert, rear parcel tray, Persona based full fabric upholstery, umbrella holder, magazine pocket front and rear door में एंड सेंटर कंसोल स्टोरेज। तो ये सारे फीचर्स आपको यहाँ पर कॉमन ऑफर किए जाते हैं।
अब बात आती है कि इंटीरियर के अंदर कौन से एक्सक्लूसिव फीचर्स हैं जो कि आपको CREATIVE ट्रिम के अंदर अवेलेबल मिल जाते हैं। तो यहाँ पर जो एक्सक्लूसिव फीचर्स ऑफर किए जा रहे हैं वो है लेदर गियर नॉब फिनिश जो कि CREATIVE ट्रिम के अंदर मिल जाती है, chrome interior door handle finish, साथ ही सेवन इंचेस की टीएफटी क्लस्टर। टोटल आपको ये तीन जो फीचर्स है वो एक्स्ट्रा मिल जाते हैं विद the CREATIVE trim जो कि इंटीरियर के अंदर ऑफर किए जा रहे हैं। अब बात आती है इसके कंफर्ट एंड कन्वीनियंस फीचर्स के, और सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कॉमन फीचर्स की जो कि आप लोगों को अवेलेबल मिल जाते हैं दोनों ही ट्रिम्स के साथ में। सो, यहाँ पर आपको adjustable tilt steering, next gen touch panel HVAC, electrically foldable ORVMs, central locking, electric tailgate opening, follow me home headlamps, front adjustable headrest, multi drive modes, all door power windows, rear power outlet, audio phone and voice steering mounted controls, USB power outlet. तो ये सारे फीचर्स आपको कॉमन मिलते हैं under convenience and comfort features जो कि दोनों ही ट्रिम्स के अंदर ऑफर किए जा रहे हैं। अब बात आती है एक्सक्लूसिव फीचर्स की जो कि कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के अंदर आते हैं। तो यहाँ पर जो आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं विद the CREATIVE trim वो है इसके four way adjustable driver seat, central locking का जो फीचर है वो आपको ऑटो लॉक के साथ मिलेगा with dedicated switch with PEPS, ये फीचर एक्स्ट्रा है। Cooled glove box, push button start stop with key, rear wiper and washer. तो ये फीचर्स आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल जाते हैं जो कि एक्सक्लूसिव हैं विद the CREATIVE trim. अब बात आती है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की जो कि यहाँ पर ऑफर की जा रही है दोनों ही ट्रिम्स के साथ में। यानी कि हम लोग डिस्कस करेंगे सबसे पहले कॉमन फीचर्स जो कि दोनों के अंदर अवेलेबल मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आपको ABS plus EBD, brake disc wiping, six airbags, electronic brake prefill, electronic stability program, hill hold control, immobiliser, ISOFIX, reverse park with ultrasonic sensors, electronic traction control. तो ये फास्ट तो ये सारे फीचर्स आपको यहाँ पर कॉमन ऑफर किए जा रहे हैं। अब बात आती है एक्सक्लूसिव फीचर्स की जो कि सिर्फ आपको CREATIVE ट्रिम के साथ मिलेंगे, PURE के साथ में अवेलेबल नहीं मिलेंगे। इसका एंटी ग्लेयर आईआरवीएम, तो यहाँ पर आपको एंटी ग्लेयर आईआरवीएम मिल जाएगा। साथ ही reverse park assist with camera, dynamic guideways, यानी कि जो कैमरा है वो आपको यहाँ से अवेलेबल मिलेगा, और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम वो भी आपको यहाँ पर ऑफर किया जा रहा है। अब बात आती है इसके इंफोटेनमेंट की, और बात करते हैं कि यहाँ पर आपको क्या कुछ ऑफर किया जा रहा है। तो यहाँ पर ना सिर्फ छोटा सा फ़र्क है और वो मैं आपको इसी के अंदर बता देता हूँ कि क्या फ़र्क आ रहा है। और यहाँ पर ना सबसे पहले बात कर लेते हैं कॉमन फीचर्स की। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी सेवन इंचेस की फ्लोटिंग टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि हरमन बेस्ड है, एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले, साथ ही F M, A M, Bluetooth, U S B, microphone, और स्पीड डिपेंडेंट वॉल्यूम कंट्रोल, ये सारा कुछ ऑफर किया जा रहा है जो कि कॉमन है। बट यहाँ पर एक चीज़ का फ़र्क है, अगर मैं एक्सक्लूसिवली बात करूँ कि आपको PURE ट्रिम के अंदर चार स्पीकर मिलेंगे, जबकि CREATIVE ट्रिम के अंदर आपको चार स्पीकर प्लस आपको यहाँ पर दो ट्विटर्स अवेलेबल मिल जाएंगे, यानी कि छः स्पीकर सिस्टम यहाँ पर ऑफर किया जा रहा है। सिर्फ यही फ़र्क है इंफोटेनमेंट के अंदर। सो, दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये दोनों ट्रिम्स के अंदर कौन सा वाला ट्रिम सबसे ज़्यादा पसंद आया। साथ ही जो CREATIVE ट्रिम है मेरे हिसाब से ये कहीं ना कहीं वो ट्रिम रहने वाली है जिसको लोग काफ़ी ज़्यादा ऑप्ट करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको अलॉय व्हील्स भी इसी वेरिएंट से स्टार्ट हो जाते हैं। साथ ही और भी ऐसे अदर फीचर्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा नीडफुल हैं और in terms of modern feature जिसको चाहिए आज के टाइम पे, और मुझे पर्सनल लगता है कि CREATIVE ट्रिम एक ऐसे ट्रिम है जिसको लोग सबसे ज़्यादा ऑप्ट करेंगे। सो, दोस्तों अब तक मैं आप लोगों के साथ काफ़ी सारे ब्रोशर डिटेल शेयर कर चुका हूँ about the Tata Nexon facelift, और आप लोगों को सबसे ज़्यादा वेरिएंट कौन सा पसंद आया मुझे कमेंट करके अभी बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड इस वीडियो को एक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।